संसद का सत्र चला हुआ है और इस दौरान तीखे बार पलटवार भी देखे जा रहे हैं और इस बीच क्योंकि नेता प्रतिपक्ष के तौर पर राहुल गांधी विपक्ष की आवाज़ सदन में रख रहे हैं, लेकिन उनके ऊपर प्रधानमंत्री की तरफ से भी जो आरोप लगाए गए हैं और एक बात कही गई है बालक बुद्धि, और इसके साथ साथ उनके कुछ शब्दों को एक्सपंज भी किया गया है संसद में। इस पूरे विषय पर बातचीत के लिए Khabrain Abhi Tak के साथ मौजूद हैं कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता कुलदीप राठौर, जो ठियोग से विधायक भी हैं। सर, जिस तरह का सत्र चला हुआ है, हालांकि ये पहला मौका है जब नेता प्रतिपक्ष वहां पर बोल रहे हैं, कांग्रेस की तरफ से राहुल गांधी बोल रहे हैं, लेकिन उनके शब्दों को एक तो एक्सपंज किया गया, ये कहा गया कि उन्होंने हिंदुओं के खिलाफ बोला, गलत तथ्यात्मक तरीके से नहीं बोला, गलत आंकड़े वहां पर पेश किए। इसको आप ओवरऑल कैसे देखते हैं?
देखिए, कल नेता प्रतिपक्ष के रूप में राहुल गांधी जी का प्रथम भाषण था और पूरे देश ने सदन की कार्रवाई को देखा, हमने भी देखा, आप लोगों ने भी देखा, पूरे देश ने देखा। कोई भी शब्द उन्होंने किसी धर्म के खिलाफ इस्तेमाल नहीं किया। उन्होंने केवल यही बात कही कि जो भी धर्म है, चाहे हिंदू हैं, हिंदू धर्म है, सिख धर्म है, जैन धर्म है, बौद्ध धर्म है, इस्लाम धर्म है, सभी धर्म जो है भाईचारे की बात करते हैं। कोई भी धर्म जो है इस बात को प्रेरित नहीं करता कि आप हिंसा का रास्ता अपनाएं। अहिंसा परमो धर्म। और जहाँ तक हिंदू धर्म की बात है, हमारा धर्म तो वसुधैव कुटुम्बकम की बात करता है कि पूरा विश्व हमारा परिवार है। उन्होंने केवल एक बात कही कि जो भारतीय जनता पार्टी या भारतीय जनता पार्टी से जुड़े संगठन है, वो देश में एक सांप्रदायिक ध्रुवीकरण करने का प्रयास कर रहे हैं, देश में एक हिंसा की राजनीति को बढ़ावा दे रहे हैं, देश में भाई को भाई से लड़ाने का प्रयास कर रहे हैं। वो तो पूरे देश ने देखा है, उसमें गलत कहाँ कौन सी बात है। लेकिन उसके बाद प्रधानमंत्री जी का की जो टिप्पणी है वो गैर जिम्मेदाराना उन्होंने टिप्पणी की है, क्योंकि मुझे लगता है कि पहली बार दस वर्षों में प्रधानमंत्री जी को लगा है कि प्रतिपक्ष की आवाज़ बहुत ज़्यादा मजबूत है। और जिस ढंग से श्री राहुल गांधी जी के भाषणों के कुछ अंश जो है कार्रवाई से निकाल दिए गए, वो भी गलत है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी के दूसरे कई सांसद बोले, अनुराग ठाकुर भी बोले, उनकी भाषा भी बड़ी आपत्तिजनक थी, वो तो निकाले नहीं गए, खाली राहुल गांधी जी के निकाले गए। ये इस बात का प्रयास है कि आने वाले समय में राहुल गांधी जी को हतोत्साहित किया जाए ताकि वो अपनी आवाज़ को लोकसभा में ना उठा पाए। और मुझे पूरा विश्वास है कि जिस ढंग से उनके भाषण को पूरे देश ने पसंद किया, आने वाले समय में देश में जो बड़े-बड़े मुद्दे हैं, भ्रष्टाचार का मुद्दा है, बेरोज़गारी का मुद्दा है, महंगाई का मुद्दा है और बहुत सारे मुद्दे हैं। उन मुद्दों को राहुल गांधी जी प्रतिपक्ष प्रतिपक्ष के नेता के रूप में जो है लोकसभा में बड़ी मजबूती से रखेंगे और अच्छे लोकतंत्र के लिए ज़रूरी है कि विपक्ष की आवाज़ भी मजबूत हो। और मोदी जी और उनके साथियों को शायद इस बात की तकलीफ़ हो रही है कि जो दस वर्ष में चला वो आगे चलने वाला नहीं है। उन्हें बहुत मजबूत विपक्ष, एकजुट विपक्ष और मजबूत नेता से उनका मुकाबला होने वाला
सर, आपको लगता है कि जैसे देश में नीट एक बड़ा विषय बन गया, पेपर लीक हुआ है और उस पर जांच जांच को लेकर बेशक चल रही है, लेकिन जिस तरह से राहुल गांधी चाहते थे कि उस पर चर्चा हो और खुलकर चर्चा होनी चाहिए, उस चर्चा का उस वक्त समय नहीं दिया गया। तो क्या आपको लगता है कि जो एनडीए सरकार है वो चर्चा से भाग रही है या इसके पीछे कुछ और वजह है?
है। देखिए, बिल्कुल आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है कि जो नीट का मामला जिस ढंग से जो है प्रकाश में आया, बहुत बड़ी जो है देश में एक ऐसा माहौल बना कि जो बच्चा मेहनत करता है, पढ़ता है, लिखता है, उसको जो है स्थान नहीं मिलता और उन लोगों को मिलता है जो पैसे के ज़रिए या प्रलोभन देकर जो है पेपर खरीदते हैं, पेपर लीक हो रहे हैं। तो ये बहुत बड़ा मसला है और आज ज़रूरत इस बात की थी कि लोकसभा में इस पे पूरी चर्चा होती और सभी बात करते और भविष्य में इस बात को सुनिश्चित किया जाता कि कोई भी पेपर लीक नहीं होना चाहिए। अगर इसी तरह से पेपर लीक होते रहे तो जो हमारी शिक्षा प्रणाली है, हमारी जो परीक्षा प्रणाली है, उसे लोगों का विश्वास जो है उठ जाए।
Himachal एक बार फिर से उपचुनाव के दौर में है, तीन सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं। क्या लग रहा है कि आपको अब जनता जो है वो क्या फिर से भरोसा करेगी कांग्रेस पार्टी के ऊपर, तीन सीटें खाते में डालेगी? हालांकि बीजेपी का कहना है कि सरकार का रोल ठीक नहीं है प्रदेश में, तभी निर्दलीय विधायकों को इस्तीफा देना पड़ा। वो राज्यसभा चुनाव के बाद उनके ऊपर एक प्रेशर बनाया गया, उनके पारिवारिक जो काम चल रहे हैं उनको निशाना बनाया गया है, इसलिए उनको इस्तीफा देने की नौबत आई है। तो आप इसमें क्या समझते हैं?
देखिए, मुझे लगता है कि जो भी ये उपचुनाव हो रहे हैं, इनकी ज़रूरत जो है हमें नहीं थी, लेकिन जिस ढंग से भारतीय जनता पार्टी ने सरकार को अस्थिर करने का खेल खेला, उससे प्रदेश की जनता ने पसंद नहीं किया। जो छः उपचुनाव हुए उसमें भी चार जो है हमारी पार्टी के जीत के आए और यही बात अभी भी बदस्तूर जारी है।
जो ये तीन उपचुनाव हो रहे हैं, मुझे विश्वास है इन तीन उपचुनाव में भी कांग्रेस पार्टी की निश्चित तौर पर जीत होने वाली है।
सर, सेब सीजन की शुरुआत हो चुकी है, लेकिन जो एक कार्टन का विषय लंबे समय से चलता रहा है, यूनिवर्सल कार्टन का, आपने भी कई बार इस विषय को विधानसभा में भी उठाया, विधानसभा के बाहर भी इस पर बात रखी है बागवानों की, लेकिन अब बागवानों की चिंता यह है कि हमारे पास पुराना कार्टन बचा हुआ है और ऐसे में उस कार्टन में लिया जाना चाहिए सेब, तो क्या आपको लगता है कि सही है? हालांकि यूनिवर्सल कार्टन बेशक इंट्रोड्यूस हुआ है, कुछ बागवान कह रहे हैं कि हमें अभी तक वो कार्टन नहीं मिल रहा है।
देखिए, क्योंकि अभी जो है हमारा सेब का सीज़न शुरू होने वाला है और मेरी अभी अधिकारियों से भी बात हुई है, एक हफ्ते के अंदर अंदर जो एचपीएमसी के सेंटर है वहाँ यूनिवर्सल कार्टन जो है उपलब्ध होगा। इसे पांच श्रेणियों में जो है बांटा गया है और दाम भी जो है बहुत वाजिब है और सरकार ने जो है दामों को लेकर नोटिफिकेशन भी जारी कर दी है। दूसरा मुद्दा इस बात को लेकर था जो आपने भी मुझसे प्रश्न पूछा और बहुत सारे बागवानों के, किसानों के मुझे भी फ़ोन आए कि कुछ पेंडिंग स्टॉक जो है किसानों और बागवानों के पास पिछले वर्ष का पड़ा है, वो जाया ना हो, ये बात बिल्कुल सही है। मैंने इस मुद्दे को लेकर प्रदेश के बागवानी श्री जगत सिंह नेगी जी से भी बात की है। मैंने उन्हें ये कहा है कि बागवानों की ये चिंता है, इसे हमें दूर करना चाहिए। मुझे लगता है कि जो भी पेंडिंग स्टॉक है, इजाज़त होनी चाहिए इस वर्ष और सीलिंग 20 किलो की होनी चाहिए और अगले वर्ष जो है इस तरह की स्थिति नहीं आनी चाहिए। तो थोड़ा रिलैक्सेशन मुझे लगता है बागवानों और किसानों के हक में हमें देने की ज़रूरत है।
आ, बिल्कुल, आ, कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता कुलदीप राठौर थे और इन्होंने कहा कि जो बागवानों का मुद्दा चल रहा है, बागवानी मंत्री से भी इस विषय पर बात की गई है कि जो पेंडिंग स्टॉक है अभी कार्टन का, इस वर्ष के लिए 20 किलो की सीलिंग के साथ उसको उपयोग में लाने की इजाज़त दी जाए और अगली साल से उसको पूरी तरह से बैन किया जाए। और इसके साथ साथ जिस तरह से संसद का सत्र चला हुआ है और इसमें कांग्रेस पार्टी की तरफ से यानी विपक्ष की तरफ से नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी वो बात सदन के भीतर रख रहे हैं, तो उनके जो शब्द हैं उनको एक्सपंज किया गया है, वो अलोकतांत्रिक है, अलोकतांत्रिक है, इस तरह की बात इनकी तरफ से कही गई है। वीडियो जर्नलिस्ट अंकुर के साथ प्रदीप ठाकुर, शिमला।